हेलो एवरीवन, अगर आप भी उन लोगों में से हो जो कि रोज़ क्वार्ट्ज BRACELET को परचेज़ कर चुके हो और उन्हें ये नहीं पता कि रोज़ क्वार्ट्ज BRACELET को वियर कैसे करना है, तो इस वीडियो में मैं आपको रोज़ क्वार्ट्ज BRACELET को कैसे वियर करते हैं ये बताना चाहूँगा। देखो, जब भी आप अपने हीलिंग क्रिस्टल BRACELET को वियर करते हो तो उसे हमें किसी स्पेसिफिक हैंड में वियर करना चाहिए। तो रोज़ क्वार्ट्ज BRACELET को हमें लेफ़्ट हैंड में वियर करना चाहिए। लेफ़्ट हैंड हमारा लेने के लिए होता है और राइट हैंड हमारा देने के लिए होता है। तो राइट हैंड में हम प्रोटेक्शन के लिए क्रिस्टल वियर करते हैं और लेफ़्ट हैंड में हम लेने के लिए क्रिस्टल वियर करते हैं। तो रोज़ क्वार्ट्ज से आप रिलेशनशिप को इम्प्रूव करना चाहते हो तो आप रोज़ क्वार्ट्ज BRACELET को, greenaventurine को, rhodonite को, firoza stone को अपने लेफ़्ट हैंड में वियर करोगे। दूसरी बात इसमें ये ध्यान रखनी है कि जब भी आप अपने कोई BRACELET को वियर करते हो तो उससे पहले आपको अपने दोनों हैंड में उस BRACELET को होल्ड करना होगा। जैसे एक हाथ रखना होगा, उसके ऊपर दूसरा BRACELET रखना होगा, उसके ऊपर दूसरा हैंड रखना होगा और उसके बाद आपको मैनिफेस्ट करना होगा जो जो चीज़ें आप उस क्रिस्टल BRACELET से वियर करना चाहते हैं, उस क्रिस्टल BRACELET से मांगना चाहते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में पॉजिटिवली मैनिफेस्ट करना होगा कि आप इस क्रिस्टल को वियर करोगे उसके बाद आपकी वो सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएँगी। जो भी चीज़ें आप मांगना चाहते हो। अगर आप रोज़ क्वार्ट्ज वियर करते हो तो आप उसमें बस रिलेशनशिप के लिए मांग सकते हो कि मेरे रिलेशनशिप प्रॉब्लम दूर हो जाए, एंजाइटी प्रॉब्लम दूर हो जाए। अगर आप greenaventurine rhodonite का भी कॉम्बिनेशन मांगते हो तो उसमें आप फाइनेंशियल कंडीशन, लक, हर एक चीज़ मांग सकते हो, जो भी चीज़ आप मैनिफेस्ट करके दूर करना चाहते हो। और सारी चीज़ें मांगने के बाद और उसके बाद जिस भी भगवान का आप नाम लेते हो उनका दो से तीन बार आपको नाम लेना होगा और इसे अपने लेफ़्ट हैंड में वियर कर लेना होगा।
और अब आपको इसे 24 आवर्स के लिए यानी 24 घंटे के लिए अपने लेफ़्ट हैंड में वियर करे रखना है। अगर आप 24 घंटे यानी एक दिन वियर करने के बाद अपना हैंड बदलना चाहते हो, यानी कि लेफ़्ट हैंड से राइट हैंड में वियर करना चाहते हो, तो आप राइट हैंड में वियर कर सकते हो। अगर आपको लेफ़्ट हैंड में कंफर्टेबल लग रहा है तो आप लेफ़्ट हैंड में ही वियर करे रख सकते हो। और जब 24 आवर्स कंप्लीट हो जाएँगे तब अगर आप अपने हैंड को चेंज करना चाहते हो, यानी लेफ़्ट हैंड से राइट हैंड में वियर करना चाहते हो, तो आप राइट हैंड में भी वियर कर सकते हो। अगर आपको लेफ़्ट हैंड में कंफर्टेबल लग रहा है तो आप लेफ़्ट हैंड में भी वियर करे रख सकते हो।
और ये BRACELET 24 घंटे में आपसे कनेक्ट हो जाता है। वैसे तो हम इसे एनर्जाइज करके भेजते हैं जिससे जल्दी कनेक्ट हो, बट आपको तब भी इसे 24 घंटे के लिए मिनिमम पहनना ही पहनना है, तब ये आपसे बिल्कुल जुड़ जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा।
और समटाइम्स ऐसा देखा जाता है कि हर इंसान हर घड़ी हर पल इसे नहीं पहने रख सकता। तो जैसे अगर आप नहाते हो तब इसे उतारना चाहते हो तो उतार सकते हो, और अगर आप सोते हो तो अब इस तब इसे उतारना चाहते हो तो अपने पिलो के पास या अपने रूम में रख सकते हो, उससे आपको अच्छी नींद दिलाने में भी ये इफेक्टिवली हेल्प करेगा। और इसे फ्राइडे या मंडे के दिन वियर करना चाहिए। तो अगर आप फ्राइडे के दिन वियर करोगे तो बहुत बेटर रिजल्ट मिलेंगे। और अगर आपको फ्राइडे के दिन के बाद BRACELET मिल रहा है या पार्सल आपका रिसीव हो रहा है तो आप इसे मंडे के दिन वियर करना चाहते हो तो मंडे के दिन भी वियर कर सकते हो। और एक लास्ट बात, इसे पंद्रह से तीस दिन में एनर्जाइज़ करना होता है। अगर आप ज़्यादा लोगों से मिलते हो, ज़्यादा लोगों से कांटेक्ट करते हो तो आपको इसे पंद्रह दिन में ही एनर्जाइज़ करना होगा और अगर आप कम लोगों से मिलते हो तो इसे तीस दिन में आपको एनर्जाइज़ करना होगा। एनर्जाइज़ करने के लिए कुछ नहीं करना, आपको पंद्रह मिनट से लेके एक घंटे तक के लिए इसे सनलाइट या फुल मून में रखना होगा। फुल मून तो आजकल बहुत कम निकलता है और मून की लाइट भी हर पल नहीं मिल पाती, तो आप इसे मॉर्निंग के टाइम में सुबह दस बजे से पहले या दो बजे से पहले, ठीक है, आप इसे दो बजे से पहले इसे सनलाइट के अंदर पंद्रह मिनट के लिए, पंद्रह मिनट से लेके एक घंटे तक के लिए एनर्जाइज़ कर सकते हो। उससे आपको बहुत बेटर रिजल्ट मिलेंगे। जैसे आप अपने फ़ोन को चार्ज करते हो, ऐसे इन क्रिस्टल्स की भी एनर्जी कम होती है। तो अगर आप इसे टाइमली नेचुरली एनर्जाइज़ करते रहोगे तो आपको बहुत बेटर रिजल्ट मिलने में हेल्प करेगा।
और अगर आप गर्ल हो और आपको गर्ल्स वाली प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि पीरियड्स होते हैं, तो पीरियड्स में भी बहुत इफ़ेक्टिवली वर्क करता है। तो आपको पीरियड्स में से उतारने की ज़रूरत नहीं है, आपको पेनलेस पीरियड में बहुत इफ़ेक्टिवली हेल्प करता है। तो आप इसे पीरियड्स में भी पहन सकते हो। कुछ लोग मना करते हैं, कुछ लोग बोलते हैं पहन सकते हो। तो बस हम ये बोलते हैं, जब आप किस क्रिस्टल को पहली बार वियर करते हो तब आपको इस क्रिस्टल को पीरियड्स के टाइम पे नहीं पहनना। वैसे आप इसे जब पहनना स्टार्ट कर देते हो और उसके बाद अगर आपको पीरियड्स होते हैं तो उसमें आपको कोई ये हार्म नहीं करता है, आपको इफ़ेक्टिवली ही हेल्प करता है। And thank you for watching this video.